नमस्कार किसान भाइयों, आशा है आप कुशल मंगल होंगे दोस्तों। आज मैं आपको हिंदुस्तान की सभी मंडियों के आलू के भाव और बरसात के बाद क्या स्थिति रही थी आलू की, क्या कारण रहा था आलू में एकदम से जो आग लगी है उसके बारे में मैं जानकारी लेने के, देने के लिए आपको उपस्थित हुआ हूँ। जैसा कि आप मेरे पीछे बैकग्राउंड में देख रहे होंगे कि आलू का काम तो लगातार चल ही रहा है कई दिनों से, लेकिन इसके साथ साथ आपके कई सारे व्हाट्सएप पर मैसेज थे तो मैंने कहा चलो भाव ज़रूर देंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज तारीख है 11 मार्च 2024 और दिन सोमवार का है और मंडियां जिस तरह से पहले दिन ही अच्छा रिजल्ट दे रही हैं तो वो शुभ संकेत है आपके लिए। तो सबसे पहले दिल्ली आज़ादपुर मंडी से बात करते हैं। तो आज दिल्ली आज़ादपुर मंडी में 141 गाड़ियां हैं टोटल, और अगर बाज़ार की बात करें तो चहल पहल सुबह से ही अच्छी रही है। इसमें जो आलू के रेट की बात करें, अभी जो ज़्यादातर आलू आ रहा है वो आपका हाइब्रिड आलू आ रहा है, जिसमें अच्छी क्वालिटी का आलू हाइब्रिड है। जहांगीराबाद में का आलू यहाँ पहुँच रहा है, जिसकी अगर बात करें तो 500 से साढ़े पाँच सौ रुपये पैकेट 50 केजी के यहाँ पर रेट हैं। वहीं बात करें संभल की, तो संभल की सत्तावन गाड़ियाँ हैं और सत्ता आलू का रेट जो है 500 से लेकर के 600 रुपये पैकेट का रेट है यहाँ पर। सैंतीस सतानवे और एस फोर आलू का रेट साढ़े छः सौ रुपये पैकेट तक का है। वहीं बात करें पंजाब की, तो आज पंजाब की 20 गाड़ियां हैं और साढ़े चार सौ से साढ़े पाँच सौ रुपये पैकेट का रेट है पंजाब के आलू का। बात करें एल आर की, एल आर भी जो कि पंजाब से आ रहा है, साढ़े छः सौ से सात सौ रुपये पैकेट का रेट है। आठ गाड़ियां आज नई आई हैं। वहीं बात करें चिप्सोना आलू की, तो चिप्सोना आलू का रेट जो है बारह सौ से लेकर के पंद्रह सौ रुपये क्विंटल का है, यानी कि आप कह सकते हैं छः सौ रुपये से लेकर के साढ़े सात सौ रुपये पैकेट का रेट है। बात करें ख्याति पुखराज की, तो वो साढ़े पाँच सौ से छः सौ रुपये पैकेट में अच्छा आलू बिक रहा है। इसी के साथ ही सूर्य आलू की बात करें तो सूर्या की भी चार गाड़ियां हैं। रेट की बात करें सूर्य आलू के, तो रेट 800 से 900 रुपये पैकेट के रेट से सूर्य आलू अभी बिक्री हो रहा है और बढ़िया क्वालिटी का जो है और भी अच्छे रेटों में बिक्री हो जाता है, लेकिन सुबह सुबह जो बिक्री हुई है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। यूपी के अलीगढ़ से 19 गाड़ियां हैं और अलीगढ़ का आलू भी 500 से लेकर के 600 रुपये के पैकेट के रेट से बिक रहा है। बढ़िया क्वालिटी का आलू साढ़े छः सौ तक बिक्री हो जा रहा है। इसी तरह शमशाबाद की भी यहाँ पर 302 की भी गाड़ियाँ हैं और 302 आलू के जो रेट हैं वो भी साढ़े पाँच सौ से लेकर के छः सौ रुपये पैकेट के रेट हैं यहाँ पर। अब बात करें पंजाब के कोल्ड स्टोरेज की, तो पंजाब में अभी 35 से 40 प्रतिशत तक कोल्ड स्टोरेज की में पहुंचा है। यूपी में 50 प्रतिशत तक की अभी तक की भंडारण की रिपोर्ट है। और इसमें जो है दोस्तों जो आलू के कोल्ड स्टोरेज के भरने की जो बात है, गुजरात की कुछ अफवाह चल रही है कि वहाँ पे हाउसफुल हो गया है, ऐसा कुछ भी नहीं है अभी। गुजरात में खुदाई पूरी हो चुकी है और कोल्ड से निकासी भी स्टार्ट हो गई है। हालांकि इस खबर की मैं पूरी तरह से पुष्टि नहीं करता हूँ, कुछ थोड़ी बहुत निकासी होती है तो लोग हल्ला मचा देते हैं। कुछ तंत्र ज़रूर सक्रिय हैं कि जिस तरह से आलू के रेट बढ़ रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं थम जाए, इसके लिए वो प्रयासरत हैं और उल्टी सीधी खबरें मीडिया में डाल रहे हैं।
अब बात करें उत्तर प्रदेश की मंडियों की दोस्तों तो ठठिया मंडी कानपुर के पास है, वहाँ पर जो आलू है, सफ़ेद आलू वो 500 से 600 रुपये पैकेट और लाल आलू 800 से 900 रुपये पैकेट की बिक्री है दोस्तों। यहाँ पर पैकेट की बिक्री होती है, तोल से नहीं होती है। चिप्सोना आलू सात सौ पचहत्तर रुपये से लेकर के आठ सौ रुपये पैकेट के रेट से बिक्री हुआ है। वहीं किर्री जो है यहाँ पर बिकी है तीन सौ एक रुपये पैकेट में, यानी कि छोटा आलू। हॉलैंड आलू साढ़े पाँच सौ, साढ़े सात सौ से लेकर के आठ सौ रुपये पैकेट के रेट से बिक्री हुआ है। ये इसी तरह छिबरामऊ मंडी की बात करें तो यहाँ पर आठ सौ से साढ़े आठ सौ सत्तर रुपये पैकेट में हॉलैंड आलू की बिक्री हुई है। सातनपुर मंडी फरुखाबाद की बात करें तो यहाँ पर सौ मोटर के आसपास की आवक लगातार बनी हुई है और ख्याति पुखराज आलू एक हज़ार से चौदह सौ रुपये कुंटल के रेट से यहाँ बिक्री हो रहा है। वहीं हॉलैंड सुपर छट्टा आलू सत्रह सौ इक्यावन रुपये पैकेट के रेट से बिक्री हुआ है, क्विंटल के रेट से बिक्री हुआ है दोस्तों। यहाँ से जो आलू की लोडिंग हो रही है वो सिलचर उड़ीसा के लिए और जो है भुवनेश्वर और साउथ में भी यहाँ से मांग अच्छी खासी मांग चल रही है और आलू सीधा जो है लोडिंग यहाँ से जारी है। बात करें आगरा की सिकंदरा मंडी की दोस्तों, यहाँ पर भी आगरा का जो आलू है वो 1200 से लेकर के 1400 रुपये कुंटल के रेट से बिक रहा है। वहीं गुल्ला 1000 से लेकर के 1100 रुपये कुंटल के रेट से यहाँ पर बिक्री हो रहा है। कुफरी मोहन आलू 1100 से 1300 रुपये कुंटल के रेट से बिक्री हो रहा है, बढ़िया क्वालिटी का। बात करें कानपुर मंडी की तो यहाँ पर 40 से 45 गाड़ियों की आवक है और सैंतीस सतानवे आलू एक हज़ार से बारह सौ रुपये क्विंटल। कुछ लोगों का कहना था यहाँ पर एक्चुअली आलू की जो बिक्री होती है मन में होती है और मन 40 किलो, मैंने उसको क्विंटल में कन्वर्ट कर दिया है। ख्याति पुखराज 900 से ग्यारह सौ रुपये क्विंटल, हॉलैंड आलू 1200 से 1600 रुपये क्विंटल और वहीं किर्री गुल्ला जो बिक रहा है वो एक हज़ार से बारह सौ रुपये क्विंटल और किर्री छः सौ से आठ सौ रुपये क्विंटल के रेट से यहाँ पर बिक्री हो रही है दोस्तों। ये सभी इस बार जो है बड़े अच्छे भावों से मंडियाँ शुरुआत हुई है, ये आप सभी के लिए खुशखबरी है। अब बात करें महाराष्ट्र की मुंबई मंडी की तो यहाँ पर करीब बीस हज़ार पैकेट की, बीस इक्कीस हज़ार पैकेट की आवक है और आगरा की सोलह गाड़ियाँ हैं, जिसमें आगरा का आलू सोलह रुपये से लेकर के उन्नीस रुपये क्विंटल के रेट से उन्नीस रुपये किलो के रेट से बिक्री हो रहा है। वहीं गुजरात की आज तीन गाड़ियाँ हैं, वो पंद्रह से लेकर के अठारह रुपये किलो के रेट से बिक्री हो रहा है। बात करें चेन्नई मंडी की तो यहाँ पर अठारह सौ से दो हज़ार रुपये क्विंटल का रेट है और बम्फर आलू का जो रेट है वो बाईस सौ से तेईस सौ रुपये क्विंटल का रेट है। ये सब बारिश ने जो हरी सब्जियाँ ज़्यादातर ख़त्म हो गई हैं तो बारिश ने आलू में ये आग लगाई है और ये आग लगती रहे ऐसी हम उम्मीद करते हैं। इसके साथ साथ स्टॉकिस्ट भी पूरी तरह से सक्रिय है, क्योंकि कोल्ड स्टोरेज में आलू फुल होने की संभावना नहीं है, कम आलू पहुंच रहा है, तो उसके साथ ही कोल्ड स्टोरेज मालिक ने भी अपने लोगों को भेज रखा है और, और पूरी तरह से पैसा जो व्यापारियों को दे रहे हैं आलू खरीदने के लिए, कोल्ड स्टोरेज में रखने के लिए, और और वैसे भी स्टॉकिस्ट पूरी तरह से मार्केट में कूद चुके हैं। नॉर्थ बंगाल की बात करें तो यहाँ पर पुखराज आलू एक हज़ार रुपये के आसपास, ज्योति आलू तेरह सौ रुपये के आसपास बिक्री हो रहा है। वहीं साउथ बंगाल की बात करें तो पुखराज गड्ढा आलू एक हज़ार चालीस से एक एक हज़ार पचास, फुल डाला बारह सौ चालीस से बारह सौ पचास, ज्योति गड्ढ आलू तेरह सौ, फुल डाला तेरह सौ पचास से चौदह सौ रुपये क्विंटल के रेट से बिक्री हो रहा है दोस्तों। वहीं बात करें मध्य प्रदेश की तो मध्य प्रदेश में पैदावार कम रही है, कोल्ड स्टोरेज नहीं भरे हैं, पैंसठ सत्तर परसेंट के आसपास कोल्ड स्टोरेज है और जो मंडियों में आलू पहुंच रहा है वो यूपी के आलू ने वहां पर शुरुआत पिछले हफ्ते से ही कर दी थी और चौदह सौ से सोलह सौ रुपये क्विंटल के रेट से वहां पर यूपी का आलू बिक्री हो रहा है। बात करें गुजरात की दोस्तों, तो गुजरात में भी जो है अब खुदाई पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है और पुखराज आलू जो बिक रहा है यहाँ पर एक हज़ार से लेकर के बारह सौ रुपये क्विंटल, बादशाह आलू बिक रहा है चौदह सौ से पंद्रह सौ रुपये क्विंटल, कोलंबा आलू बिक रहा है तेरह सौ से सोलह सौ रुपये क्विंटल के रेट से यहाँ पर बिक्री हो रहा है। बात करें दोस्तों रायपुर की, अभी इसमें बेफर पास ज्योति आलू की एल आर आलू बेफर पास यहाँ सत्रह सौ रुपये के आसपास की बिक्री है। रायपुर की बात करें तो यहाँ पर भी यूपी का आलू पहुँच रहा है और उसके रेट है तेरह सौ से चौदह सौ रुपये क्विंटल के। बात करें उड़ीसा के भुवनेश्वर की, यहाँ पर यूपी का आलू पहुँच रहा है पुखराज, वो बारह सौ अस्सी से तेरह सौ तीस रुपये क्विंटल की रेट्स की बिक्री है। वहीं पश्चिम बंगाल का आलू यहाँ ज्योति पहुँच रहा है, वो चौदह सौ से चौदह सौ साठ रुपये क्विंटल की रेट की बिक्री है। झारखंड के रांची की बात करें तो यहाँ पर भी यूपी का आलू पहुँच रहा है। यूपी का सफ़ेद आलू यहाँ ग्यारह सौ से बारह सौ रुपये क्विंटल बिक्री हो रहा है। वहीं लाल आलू तेरह सौ से लेकर के चौदह सौ रुपये क्विंटल की बिक्री है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों बेंगलोर मंडी की, तो बेंगलोर मंडी में उन्नीस रुपये से लेकर के इक्कीस रुपये किलो की रेट है। बढ़िया आलू के, हल्का आलू सोलह सौ से लेकर के अठारह सौ रुपये क्विंटल की बिक्री हो रहा है। जयपुर मंडी की बात करें तो जयपुर मंडी में भी ज़बरदस्त आवक है दोस्तों और बढ़िया आलू यहाँ पर बिक्री हो रहा है ग्यारह सौ से लेकर के चौदह सौ रुपये क्विंटल के रेट से, और वहीं हल्का आलू नौ से दस रुपये किलो बिक रहा है। हॉलैंड आलू बारह सौ से लेकर के पंद्रह सौ रुपये क्विंटल के रेट से बिक रहा है। वहीं हल्के की बात करें तो ग्यारह सौ से लेकर के बारह सौ रुपये क्विंटल के रेट से बिक्री हो रहा है। वहीं बात करें जोधपुर मंडी की, तो जोधपुर मंडी में रेट है ग्यारह सौ से लेकर के चौदह सौ रुपये क्विंटल के बढ़िया आलू के, वहीं हल्के आलू के रेट है नौ सौ से ग्यारह सौ रुपये क्विंटल के। अब बात करें दोस्तों पटना, बिहार के पटना मंडी की, तो यहाँ पर आलू बिक रहा है पैंतालीस के जी में बिहार का आलू यहाँ बिक रहा है। बिहार का लोकल आलू पाँच सौ अस्सी से छः सौ बीस रुपये का पैंतालीस के जी। वहीं यूपी का पहुँचा है सिंदूरी आलू, वो बिक रहा है सोलह सौ से लेकर के सत्रह सौ रुपये क्विंटल के रेट थे। तो ये थे दोस्तों पूरे भारत के मंडियों के आलू के भाव। और अब अगर हम बात करें कोल्ड स्टोरेज की, भंडारण की, तो उत्तर प्रदेश की खुदाई लगभग 50 प्रतिशत से ज़्यादा कंप्लीट हो चुकी है। 50 प्रतिशत प्लस 50 से 60 के बीच में चल रही है और कोल्ड स्टोरेज अभी 50 प्रतिशत तक ही पहुंचे हैं। उत्तर प्रदेश एक बहुत बड़ा राज्य है और बहुत बड़ा आलू उत्पादक भी है। यहाँ पर खपत के साथ साथ उत्पादन भी बहुत अच्छा खासा होता है। यहाँ से भारत की समस्त मंडियों में आलू पहुँच रहा है और आलू की अच्छी डिमांड किसान भाइयों के चेहरे पर मुस्कान ला रही है। हालांकि अगर उत्पादन की बात करें तो मिली-जुली प्रतिक्रिया है उत्तर प्रदेश की, ज़्यादातर क्षेत्र में उत्पादन कम है, लेकिन हमारे मथुरा क्षेत्र में और अमाट क्षेत्र में उत्पादन ठीक ठाक है। हमारा भी उत्पादन पिछले साल की तुलना में किसी किसी खेत में कम तो किसी खेत में उतना ही और किसी खेत में ज़्यादा भी निकला है दोस्तों।
अगर हम बात करें आगरा क्षेत्र की तो आगरा क्षेत्र में 20 से 25 परसेंट का उत्पादन कम है। वहीं फर्रुखाबाद क्षेत्र में 30 परसेंट का उत्पादन कम है। इसी तरह से उत्तर प्रदेश में अगर पूरे टोटल एवरेज की बात करेंगे तो 15 से 20 परसेंट का उत्पादन अभी तक कम आया है। आगे की रिपोर्ट भी आपको समय आने पर देते रहेंगे। वहीं गुजरात की बात करें तो गुजरात में अब मंडियों में उत्तर प्रदेश का भी आलू पहुँच रहा है और गुजरात के आलू के क्वालिटी उतनी बेहतर नहीं बताई गई जितनी और बार होती थी। बाकी के आप भी अपने क्षेत्र की जानकारी कमेंट बॉक्स में देते रहिएगा। दोस्तों आप मैंने एक कल वीडियो डाला था जिसमें एक किसान भाई के खेत में नुकसान हुआ था गलत दवा के प्रयोग से। उसके दवा का नाम उन्होंने मुझे अभी नहीं दिया है, देंगे तो मैं वो ज़रूर किसी वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगा अगले वीडियो में। लेकिन आप सतर्क रहें और पक्का बिल लें और किसी भी तरह की अनहोनी से बचते रहेंगे तो हमारे किसान भाई खुशहाल रहेंगे। किसी तरह की जो लोग बेईमानी करते हैं या धोखेबाजी करते हैं या नकली प्रोडक्ट आपको देते हैं, उन लोगों से सावधान रहिए और जो है अपनी अगली फसल की आप तैयारी कर रहे हैं। हालांकि मक्का के भी कुछ जो दुकानों पर नकली बीज की आपूर्ति देखी गई और वो पकड़ी भी गई है, उसका वीडियो में समय कम मिलता है, नहीं दे पाया हूँ और आप चाहेंगे तो उसका भी वीडियो मैं आपको दे दूँगा। और आलू का संकेत शुभ है, आप अपना कुछ ज़रूर, यानी कि लागत जितनी है आपकी उतना आलू ज़रूर निकालते रहिएगा और आप अपनी जितनी भी आपकी आवश्यकता है उसके अनुसार आप जो निर्णय लें, आलू को थोड़ा बहुत ज़रूर बेचें। इस समय भाव अच्छे चल रहे हैं। बाकी आप कोल्ड में रखते हैं, बाकी आपकी इच्छा है दोस्तों, निर्णय तो आपको स्वयं को लेना है। हमारा कहना यही है कि निश्चित रूप से इस बार खुशहाली का वर्ष है और जो है आप भी उसके लिए तैयार हैं। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। सभी किसान भाइयों को शेयर करें, नए किसान भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय जवान जय किसान।